नमस्कार दोस्तों, मैं मंजू हल्द्वानी उत्तराखंड से। दोस्तों, आज के वीडियो में आपसे बात करूँगी कि अभी January के महीने में हम गार्डन में कौन-कौन से काम कर लें जिससे कि हमें आने वाले सीज़न में बहुत आराम मिले और हमारे प्लांट ना मरे, क्योंकि इसमें ठंड का भी पीक समय होता है, कोहरा वगैरह भी बहुत पड़ रहा है। रात के पाले और कोहरे से अपने प्लांट को हम बचाते हुए क्या-क्या काम करें, उन्हीं सब चीज़ों के बारे में मैं आपसे बात करूँगी। सबसे पहली बात दोस्तों, इस समय कुछ प्लांट ऐसे होते हैं जिनकी फ्लावरिंग का पीक समय होता है, वो जो है बहुत अच्छी फ्लावरिंग कर रहे होते हैं। अगर आप और साल भर में एक ही बार फ्लावरिंग करते हैं कुछ तो, तो इस समय अगर आप अपने प्लांट की फ्लावरिंग को जो है लंबे समय तक बनाए रखना चाहते हैं तो सारे प्लांट को उठा के ऐसी जगह पर रख दीजिए जहाँ भरपूर जो है रोशनी हो पर धूप कम से कम हो, तो वहाँ पर वो प्लांट जो है लॉन्ग टाइम तक बने रहेंगे। इन पर जो खिले हुए flower हैं वो ऐसे ही बने रहते हैं, तो ये फ़ायदा होता है। और वो जगह जो सुनसान रहती है वहाँ पर जो है ऐसे सुंदर फूल खिल जाते हैं तो काफ़ी सुंदर हो जाता है। दूसरा जो है, इन flower में कभी भी खिले हुए फूलों के ऊपर पानी वगैरह न पड़े, इस चीज़ का ध्यान रखें। पानी हमेशा इसकी जड़ों पर दें और पानी की आवश्यकता तो इस समय और ही बहुत कम पड़ गई है, इसलिए पानी का जो है देख समझ के ही अपने प्लांट को पानी दें। और ऐसा भी नहीं कि बिल्कुल ही पानी नहीं देंगे तो रात के कोले को जब कोहरा पड़ता है उससे प्लांट को परेशानी होती है, उनकी सॉइल मॉइस्ट होगी तो वो जो है रात के कोहरे को, जो पाले को जो है थोड़ा सहन कर पाते हैं। तो पहली बात तो हमने सारे प्लांट को उठा के जिनमें फ्लावरिंग हो गई है उनको जो है रोशनी वाली जगह पर रख देना है। सुबह की एक आध घंटे की धूप पड़ जाए तो बहुत अच्छी बात है। नेक्स्ट ये है कि दोस्तों, इस समय कुछ प्लांट की फ्लावरिंग खत्म हो गई है तो उन सारे फ्लावरिंग खत्म हुए प्लांट को अगर आप चाहते हैं दोबारा फ्लावरिंग पर आए तो ऊपर से सारे flower कट करिए। फिर इन flower को कट करके फेंकना नहीं है। इनको अगर आप चाहते हैं डायरेक्ट यूज करना तो बहुत अच्छा तरीका है कि इनको जो है कट करके आप जो है पानी में डिप कर दीजिए। पानी में डिप करके दो चार दिन छोड़ने के बाद में थोड़ा सा गुड़ डाल दीजिए तो ये जो फर्टिलाइज़र बन जाएगा, ऊपर से जो इसको छान कर अपने प्लांट को देंगे तो नेक्स्ट जो आप फ्लावरिंग लेने वाले हैं वो काफ़ी बूस्ट होगी और बहुत जल्दी फ्लावरिंग होगी। इसका रिजल्ट आपको बहुत जल्दी मिलेगा। अगर आप ऐसा नहीं करना चाहते हैं, आप इनको सुखा के रख सकते हैं। तो जो आने वाला सीजन है उसमें हमें मल्चिंग की ज़रूरत पड़ती है तो उस समय इस तरह की सॉफ्ट सॉफ्ट मल्चिंग हमारे बहुत काम आएगी। नेक्स्ट जब बिल्कुल ही नहीं करना चाहते हैं कुछ भी तो आप इनको जो है अपनी कंपोस्ट बिन में डालिए, बहुत अच्छा तरीका होता है। वही बहुत जल्दी जो है डिकम्पोज जाते हैं क्योंकि सॉफ्ट पार्ट होता है प्लांट्स का। फिर जो है अपने प्लांट को अगर आप जो है हटाना चाहते हैं तो जिनमें फ्लावरिंग ख़त्म हो गई उनको जो है आप यहाँ इनमें से हटाकर कुछ जगह इकट्ठा कर लीजिए। उन जिन छोटे प्लांटर में आप रखेंगे गुलदावरी वगैरह के प्लांट को कि तो उनको जो है उनमें नाम लिख दीजिए कि नेक्स्ट ईयर आपको याद रहे कि आपने कौन कौन सी गुलदावरी के प्लांट आपके कहाँ कहाँ पर हैं, जिससे कि हम जो है अभी जुलाई वगैरह में इनकी cutting लगाना शुरू कर देते हैं तो उस समय हमको हेल्प मिलेगी।
अगर आप चाहते हैं आपके प्लांट जो हैं बहुत अच्छी फ्लावरिंग करें, आपके प्लांट पर आई हुई बर्ड्स खिलें, वो मरे नहीं, तो जैसा कि फ्लावरिंग प्लांट को थोड़ी बहुत सनलाइट आपने ज़रूर देनी पड़ेगी। दूसरा जो है उनमें लिक्विड फर्टिलाइज़र बना देते रहेंगे तो लिक्विड फर्टिलाइज़र भी जो है इनकी फ्लावरिंग को इन्हेंस करते हैं। इस गर्मी, इस सर्दी में जो है इनको ताकत मिलती है प्लांट को, तो प्लांट जो है सर्वाइव अच्छी तरह से करते हैं, उनकी कलियाँ जो हैं जितनी बनती हैं वो खिलती हैं। फर्टिलाइज़र भी दोस्तों इस समय अगर हो सके तो गर्म तासीर वाले देने चाहिए, जैसे कि बकरी की जो खाद होती है मिंगने उसकी, तो उनकी खाद को आप पानी में भिगो के या काउ डंग को जो है पानी में भिगो के, इसे बर्मी कंपोस्ट ना दे तो अच्छा रहता है। बर्मी कंपोस्ट की तासीर जो है ठंडी मानी जाती है। इसके अलावा सरसों की खली अपने उन्हीं प्लांट को जो दें जो आपने धूप में रखे हैं, छाया में रखे हुए प्लांट को कभी भी सरसों की खली कई बार कई बार जो है आपके प्लांट को फंगस का अटैक कर सकती है। तो ये काम आप सोच समझ के अपने प्लांट को दें तो बहुत अच्छा रहता है। और इसके अलावा लहसुन और प्याज के छिलकों की तासीर गर्म होती है, वो जो है आपके प्लांट को इंसेक्ट से बचाते हैं। तो पानी में घोल के भिगो कर तो कुछ दिन रखने के बाद छान कर ही अपने प्लांट को वो पानी दें। अपने प्लांट की बहुत अच्छी तरह से गुड़ाई करें, प्लांट की सॉइल को सॉफ्ट रखेंगे, क्योंकि गुड़ाई करने से जो है इनकी जड़ों को भी हवा लगती है तो प्लांट अच्छे रह रहे हैं, उनकी ग्रोथ तेज़ी से होती है। अगर आप विंटर फ्लावरिंग प्लांट में गुड़ाई वगैरह करते हैं तो बहुत जल्दी वो प्लांट रिजल्ट देते हैं। इस समय बहुत सारे प्लांट अपनी पत्तियाँ गिरा देते हैं, तो सारी पत्तियों को जो है आप उठा के पॉट में मत छोड़िए, उससे मिट्टी में मत दबाइए, उनको निकाल कर उनको अलग से इकट्ठा करते जाइए। अब जो है कई प्लांट अपने पत्तियाँ गिराएंगे, उनमें नई पत्तियाँ आएंगे, नए कपड़े पहनते हैं, जैसे हम लोग वैसे ही प्लांट भी नए कपड़े पहनते हैं नए पत्तों के रूप में। तो वो जो है कुछ समय के बाद कई प्लांट अपने पत्ते बहुत ज़्यादा गिराते हैं, कुछ कम मात्रा में गिराते हैं। तो कोई भी पत्ते जो है पॉट में न छोड़ के पॉट को साफ सुथरा बना के रखें, सारे पत्तों को उसमें से हटा कर और अपने कंपोस्ट बिन में इकट्ठा करते रहें। अपने प्लांट को कई बार इस तरह से हिला लेना चाहिए, जिससे कि बहुत सारे पत्ते जो है गिर रहे होते हैं तो वो जो है उसमें खाली इसी तरह से अटके रहते हैं, वो फंगस क्रिएट करते हैं, तो वो नीचे गिर जाएंगे, आपको दिख जाएंगे तो प्लांट से हटा देंगे। अपने प्लांट की जड़ों को बिल्कुल भी एक्सपोज मत होने दीजिए, यानी कि जड़ों को बाहर उजागर मत होने दीजिए। कई बार सफ़ेद सफ़ेद जड़ें जो बाहर दिखती हैं तो उससे क्या होता है कि प्लांट की जड़ें बाहर एक्सपोज होने से प्लांट मरने का डर रहता है, ठंड लगती है प्लांट की जड़ों में, क्योंकि जड़ से ही प्लांट अपने आप को बचा के रखते हैं। तो जड़ों को जो है मिट्टी और मिट्टी चढ़ा के ढक दीजिए, जिससे कि प्लांट आपका नहीं मरेगा। आप चाहते हैं कि आपके प्लांट बहुत सारी फ्लावरिंग करें तो अपनी एक नियमित आदत बना दीजिए। हर रोज़ जो है हर किसी प्लांट में कुछ ना कुछ आपको deDheading करने को मिलेगा, यानी कि जो flower खिल गए हैं उनको पिंच करके हटाना का काम, ये ज़रूरी काम होता है, तभी हमारे प्लांट जो हैं बहुत अच्छी फ्लावरिंग हमारे पास करते रहते हैं और घने बने रहते हैं। pinching करने के बाद जो पिंच सूखे फूल निकलते हैं, चाहे तो इन्हें कंपोस्ट में डालें या इनका लिक्विड फर्टिलाइज़र बनाएं, दोनों तरह से ये फ़ायदेमंद होता है।
दोस्तों, ये ऐसा समय होता है जिसमें जो है आप बहुत सारे प्लांट्स की cutting लगा सकते हैं और कुछ प्लांट डिवाइड होके जो साइड से पप्स निकलते हैं यानी बेबी प्लांट निकलते हैं उनसे भी बना सकते हैं। तो डहलिया वगैरह की cutting लगाएँ आप, कुछ ही दिन में आपको इसमें इस समय रिजल्ट मिल जाएंगे। बहुत ही आसानी से छोटी बड़ी जिस प्लांट प्लांट पर क्वेरी करता है, कौन से प्लांट की छोटी चल जाती है, तो उस हिसाब से प्लांट की cutting करें, बहुत लगाएँ, क्योंकि आने वाले सीजन में आपको बहुत हेल्प मिलेगी इनसे, क्योंकि अब जो बसंत का मौसम आ रहा है उसमें ढेरों फूल आपके पास खिलेंगे। अपने रोज़ प्लांट वगैरह की बहुत अच्छी करें, केयर करें। इन पर जो है नियमित रूप से इस समय जो है कभी न कभी आप फंजीसाइड वगैरह का स्प्रे करें, हो सके तो नीम ऑयल का स्प्रे करें। और ये स्प्रे करने के लिए कोई शाम और सुबह का समय नहीं होता है। अब जो है दिन के समय, जो इस समय ठंड का समय होता है, दिन में जब धूप आई होती है उस समय करना चाहिए। इसके अलावा राख वगैरह का प्रयोग भी अपने गार्डन में करना चाहिए इस समय, क्योंकि बहुत सारे कीड़े जो हैं प्लांट पर लगते हैं, तो इन सब चीज़ों से वो बस हमारे प्लांट बचा, बच को बचाते हैं। आपने जितनी भी seadling, सीडलिंग करी थी तो उनके प्लांट को अब जो है आप इनको शिफ्ट कर दीजिए, छोटे छोटे पॉट दे दीजिए। कोई भी प्लांट की अब जो है कुछ समय के बाद इनमें बड्स बनने लग जाएंगे, तो ये अच्छी केयर करके छोटे छोटे पॉट में शिफ्ट करिए। छोटे पॉट से प्लांट बड़े होने के बाद भी बड़े पॉट में शिफ्ट करें। तो प्लांट का जो है pinching वगैरह करें जिससे कि जो है घने बनेंगे और कुछ ही दिनों के बाद जो है सभी प्लांट पर जो है हमारे फ्लावरिंग पर आ जाएंगे। दोस्तों, हर मौसम का अपना आनंद होता है, कुछ खूबियाँ होती है, कुछ परेशानियाँ होती हैं, उन्हीं के साथ लेते हुए अपने गार्डन की ब्यूटी को हमने एंजॉय करना है। तो इस तरह के जेरेनियम वगैरह के प्लांट अगर आपको कहीं से मिलते हैं तो इनकी cutting लगाएं, ढेरों प्लांट आपके पास तैयार होंगे। ये प्लांट cutting से बहुत ही आसानी से तैयार हो जाते हैं। इस समय अगर आप कोई प्लांट लाना चाहते हैं सेकुलेंट वगैरह, क्योंकि हम नर्सरी बहुत सुंदर दिखाई देते हैं, आप ला सकते हैं। आपके यहाँ ये प्लांट जो है बहुत अच्छी तरह चल जाते हैं, तो ये समय इन चीज़ प्लांट को लाने का अच्छा होता है। January की ठंड में आप ऐसे प्लांट को लाने से बचें, जैसे कि ये triangular ficus, star life ficus, ये स्टार फाइकस और अरेलिया की वैरायटी। इसके अलावा जो है सॉन्ग ऑफ इंडिया और जो ऐसे प्लांट होते हैं जो गर्मी में तेज़ी से ग्रोथ करते हैं, जिनको थोड़ा सा गर्म क्लाइमेट पसंद होता है, तो ऐसे प्लांट को इस समय आप जो है एक्जोरा वगैरह के फूल के प्लांट न लाएं, गुलाब के प्लांट ला सकते हैं नर्सरी से। तो इन चीज़ों का ध्यान रखते हुए अपने गार्डन को मेंटेन करके रखें। प्लांट को जो है रात के पाले से बचाने के लिए आप जो है कुछ मल्चिंग कर सकते हैं उनके ऊपर, और हो सके तो दीवार के साइड रख दीजिए। और अपने अडेनियम वगैरह के प्लांट को कोई फर्टिलाइजर नहीं देना है इस समय। इनको ऐसी जगह रखें जिन पर इन, जिस जिस जगह पर इनको थोड़ी बहुत सनलाइट जरूर मिले और ऊपर से कोई शेड हो जिससे रात का पाले से ये प्लांट बचे। तो ये सब काम करेंगे तो कुछ बस फरवरी के महीने में पाँच चौदह तारीख के बाद जो है January के बाद भी कुछ कुछ मौसम में परिवर्तन आने लग जाता है। परमानेंट प्लांट की दोस्तों इस समय क्लोनिंग नहीं की जाती, उनमें cutting नहीं की जाती, बस जो है कोई ब्रांच बाहर वगैरह निकल गई है तो उसको काट सकते हैं आप, उनको क्लोनिंग मत करें। बस कुछ दिन के बाद जो रात का पाला ख़त्म हो जाएगा फिर हम जो है ये सारे काम करेंगे। तो इस तरह से January के महीने में हम बहुत सारे काम अपने गार्डन में करने हैं हमने।
इसके अलावा क्या होता है दोस्तों, कई बार हमारे गार्डन में बहुत सारे सीड खुद जर्मिनेट होते हैं, सेल्फ जर्मिनेशन होता है, जैसे कि सनफ्लावर हो गया और जीनिया हो गया। तो इनके कहीं भी आपको प्लांट लगे मिले तो उनको छोटे छोटे नर्सरी के पॉली बैग में ग्रो कर दें। मैं ऐसा ही करती हूँ, तो कुछ दिनों के बाद हमारे पास इसके अच्छे हेल्दी प्लांट रेडी हो जाते हैं। अपने इंडोर प्लांट को बाहर निकाल के हफ्ते में दस दिन में एक बार बाहर की धूप दिखा दें और उनको दिन भर धूप पर रखने के बाद फिर शाम को जो है इंडोर ले जाएं, उनको जो है अच्छी तरह से पानी से वॉश करें, खूब स्प्रे कर दें पानी का, अच्छे से साफ़ कर दें उनको। उनको जो है गीले ही जो है इंडोर अंदर ना रखें, उनको पानी सूखने के पत्तियों का फिर जो है अंदर रखें। तो ये सब काम ज़रूर करने चाहिए। तो दोस्तों, मैंने January में करने वाले अपने गार्डन में किए जाने कुछ ज़रूरी काम बताए। उम्मीद करती हूँ आपको आज का वीडियो पसंद आया होगा। फिर मिलते हैं किसी दूसरे वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।